देखिए, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार बहुत तेज गति से विकास के कार्यों को कर रही है और काशी के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी के विशेष योगदान रहता है। आज जो काशी का स्वरूप जो बदला है वो प्रधानमंत्री जी के प्रेरणा से और उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी के सहयोग से आज काशी का इतना विकास हुआ है कि जब पहले कभी कोई काशी आया होगा और आज काशी देखेगा तो उसको बहुत ही अंतर उसको देखने को मिलेगा। हर क्षेत्र में बाबा विश्वनाथ के मंदिर में जाना कितना कठिन कार्य था, कितनी संकीर्ण गलियां थी, आज बाबा विश्वनाथ सीधे मां गंगा का दर्शन करते हैं, मां गंगा सीधे बाबा विश्वनाथ के दर्शन करती हैं। आज काशी में चारों तरफ से रिंग रोड बना करके और वहां का एलिवेटेड सड़कें, जहां एयरपोर्ट जाने पर कभी घंटों लग जाते थे, आज 15 मिनट में एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं हम लोग। पूरे काशी के चारों तरफ से जहां भी आपको जाना हो, करीब 5 प्रांतों के गाड़ियां प्रतिदिन जो है काशी में आती हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, झारखंड हो, बिहार हो। तो इसलिए आज काशी का डेवलपमेंट बहुत हो रहा है। काशी हमारी सांस्कृतिक विश्व की सबसे बड़ी प्राचीन नगरी है और इसका विकास हम सब के लिए स्वाभिमान का विकास है और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में विकास हो रहा है। उसी विकास की कड़ी में वो जो 6000 करोड़ की परियोजना भी अब जुड़ने जा रही है।
आपने बड़ी बात कही सर, आपने ये बात कही कि जिस तरह से वहाँ पे रोड और तमाम तरह की यातायात की व्यवस्थाओं को सुगम बनाया गया, पर आज ही akhilesh yadav ने ट्वीट कर यातायात व्यवस्थाओं पर बड़े सवाल खड़े करे। उन्होंने कहा कि ये चिंताजनक है कि सड़क हादसों में सबसे ज्यादा यूपी में मौतें हो रही हैं। उन्होंने तमाम तरह बताया कि जो है बसों में डग्गामारी की व्यवस्था है, बसें सही तरह से संचालित नहीं है, कई उन्होंने बड़े सवाल उठाए।
देखिए, अखिलेश जी भी मुख्यमंत्री रहे हैं। केवल मैं उत्तर प्रदेश की बात नहीं कह रहा हूं, हिंदुस्तान के ट्रांसपोर्ट सेक्टर में ये पता कर लिया जाए कि 7000 बसें एक साथ का किसी ट्रांसपोर्ट विभाग ने कभी खरीदा है। मैं उत्तर प्रदेश ही नहीं, हिंदुस्तान की बात कह रहा हूं। और अखिलेश जी के समय में 11,000 केवल फ्लीट थी, आज 7,000 हम नई बसें खरीद रहे हैं। एक भी कोई बल्बो बस या कोई हाई एंड बसें क्या थी? अभी 150 हमारे बल्बो बसों का टेंडर हो गया, 3200 का एक टेंडर हुआ है, 2000 का एक टेंडर हुआ है, 7000 नई बसों का टेंडर हुआ। आज पूरी फ्लीट को मैं चेंज कर रहा हूं और उनको जो है डाकामारी दिख रही। तो जब उनकी भाई जब अपने आंख पर चश्मा लगा रखे हैं तो मैं कुछ नहीं कर सकता। पूरे उत्तर प्रदेश के परिवहन विभाग में एक केवल पीपीपी मॉडल पर आलमबाग में वो बनवा पाए, वो भी आज तक मैंने उसको मैं अब सुधार रहा हूं। और मैं 23 बस अड्डे को हवाई अड्डा की तरफ बना रहा हूं। मैं पीपीपी मॉडल पर स्क्रैप पॉलिसी के 40 सेंटर मैंने बना दिया। ड्राइविंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पहले गांव में कुकुरमुत्ते की तरह लोग करते थे, आज मैं उसको ऑटोमेशन करके आज जो है ऑटोमेटिक में सेटअप बना दिया। हर जिले में 2 बना दिया और जो हमारे कमिश्नरी स्तर के हैं वहां पर जो है मैं स्वयं अपनी सरकारी अभी 14 ड्राइविंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाया, जिसमें मारुति से एमओई साइन करके 60 करोड़ रुपया मैं सीएसआर फंड से मारुति से लगवा करके बना रहा हूं। ट्रांसपोर्ट सेक्टर में इतना बड़ा बदलाव कभी नहीं हुआ जितना इस समय उत्तर प्रदेश में हो रहा है। सड़कों की बात कर रहे हैं, आज 13 एक्सप्रेसवे वाला प्रदेश है उत्तर प्रदेश, जिसमें सात एक्सप्रेसवे चालू हो गया है। और जहां तक सड़क सुरक्षा की सवाल है, पहली बार पूरे हिंदुस्तान में सड़क सुरक्षा के लिए अलग से एआरटीओ की नियुक्ति उत्तर प्रदेश सरकार ने किया कि हर जगह हर जिले में एक जो है एआरटीओ सड़क सुरक्षा के लिए होगा। 352 एमबीआई का पद मैंने सृजित किया। अभी तक परिवहन विभाग केवल जिला स्तर पर रहता था, अब परिवहन विभाग तहसील स्तर पर जा रहा है। तो ये पहली बार हो रहा है। तो ये उनको ये अच्छाई को देखना चाहिए और प्रदेश की जनता को उनको बताना चाहिए।
एक आखिरी सवाल रहेगा सर, bahraich में जिस तरह से घटना हुई थी उसके बाद अब 23 घरों 24 घरों पर नोटिस चस्पा कर दिए गए हैं और उसके साथ ही ये कहा गया है कि 3 दिन के अंदर इस पे जवाब दें, अन्यथा बुलडोजर कार्रवाई की जाए।
देखिए, कानून कोई भी अपने हाथ में लेगा, प्रदेश को माहौल को बिगाड़ने की कोशिश करेगा, कानून उस पर कार्य करेगा।
और विपक्ष निशाना साध रहा है कि बुलडोजर पे रोक लगाने के बावजूद भी कार्रवाई की जाए।
देखिए, जो भी कानून के दायरे में आएगा, कोई भी कानून अपने हाथ में लेगा, उस पर ये सरकार सख्त है और उस पर अपनी कार्रवाई करेगी। akhilesh yadav जी की सरकार में लखनऊ के राजधानी में पुलिस उपाधीक्षक को घसीटा जाता था। समाजवादी पार्टी के जो गुंडे थे उस समय पुलिस उपाधीक्षक को घसीटते थे और सरकार कुछ नहीं कर पाती थी। आज जो है एक सिपाही की आप यदि कॉलर पकड़ेंगे तो आपका कलेजा निकाल लेगा। ये कानून व्यवस्था है।